नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका फ्यूचर सिक्योर के ऑफिशियल चैनल पर। तो हम अभी तक बात कर रहे थे भारतीय शासन प्रणाली के दूसरे पिलर के बारे में, जो कि है हमारी लेजिस्लेचर या जिसको हम संसद कह सकते हैं। पहला पिलर हमने देखा था जहाँ पर हमने एग्जीक्यूटिव के बारे में बात की थी। तो आज हम संसद को समझने की कोशिश करेंगे। तो जहाँ तक संसद की बात है दोस्तों, आर्टिकल 79 को जब हम पढ़ते हैं इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के, तो आर्टिकल 79 डिफाइन करता है संसद को। तो आर्टिकल 79 कहता है कि संसद से तात्पर्य है लोकसभा, राज्यसभा और प्लस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया या राष्ट्रपति। तो लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट, इन तीनों से मिलकर बनती है दोस्तों हमारे देश की संसद। इनमें से जहाँ एक और एक वास्तविक कार्यपालिका है जो कि लोकसभा से ही निकल कर आती है, वहीं दूसरी ओर हमारे संवैधानिक प्रमुख भी हैं जो कि कार्यपालिका के भी प्रमुख होते हैं, संवैधानिक प्रमुख या कार्यपालिका के होते हैं प्रेसिडेंट। और तीसरा इसमें है हमारी राज्यसभा, जिसको कि हमारा उच्च सदन भी कुछ लोग कहते हैं। तो इन तीनों से मिलकर निर्माण होता है हमारे देश की संसद का। और संसद का काज क्या होता है? संसद का काम होता है दोस्तों देश के लिए विधियों का निर्माण करना, लॉज का निर्माण करना। तो कानूनों का निर्माण करना प्रमुख काम यहाँ पर संसद का होता है। और किसी भी कानून का जो निर्माण होता है दोस्तों वो इन तीनों के द्वारा ही होता है, जिसमें कि लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट, इन तीनों का ही इंपॉर्टेंट रोल होता है। क्योंकि आप लोग जानते हैं कि किसी भी कानून के लिए ज़रूरी है कि वो लोकसभा और राज्यसभा से पास हो जाए और उसके बाद उस पर प्रेसिडेंट के हस्ताक्षर हो जाए। क्योंकि जब तक प्रेसिडेंट के हस्ताक्षर अगर किसी के ऊपर नहीं हुए तब तक वो बिल कहलाता है। ध्यान रखिएगा, जब तक कोई भी लॉ लोकसभा और राज्यसभा में रहता है तो इनिशियल स्टेज में वो बिल कहलाता है। जब ये बिल लोकसभा से पास होगा, उसके बाद ये राज्यसभा से पास होगा, उसके बाद ये प्रेसिडेंट के पास जाएगा और प्रेसिडेंट अगर इस पर अपने साइन कर देता है तो प्रेसिडेंट के साइन होते ही ये जो बिल होता है दोस्तों ये बन जाता है एक्ट। अगर हिंदी में बात करूँ तो बिल को कहा जाता है विधेयक। तो प्रारंभ में ये एक विधेयक होता है। जब यह लोकसभा राज्यसभा से पास होकर और इस पर राष्ट्रपति के जब हस्ताक्षर हो जाते हैं तो तब जो ये विधेयक था ये रूप ले लेता है अधिनियम का। और इस तरीके से भारत में कानूनों का निर्माण होता है, जिसमें कि लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट तीनों का ही हाथ होता है। इसीलिए इन तीनों से मिलकर ही निर्माण हो, निर्माण होता है भारत की संसद का। तो आज हमें भारत की संसद का ही अध्ययन करना है। तो आज हम संसद के पहले अंक का अध्ययन करेंगे। जैसे कि हमने अभी देखा कि लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति हमारे संसद के अंग होते हैं। राष्ट्रपति का अध्ययन हम कर चुके हैं, तो अब हमें अध्ययन करना है लोकसभा और राज्यसभा के बारे में। तो आज दोस्तों हम यहाँ पर अध्ययन करेंगे लोकसभा के बारे में, जिसको कि भारतीय जिसको कि कुछ बुद्धिजीवी निम्न सदन भी कहते हैं संसद का, इसको आपका लोकप्रिय सदन या लोगों का सदन, जनता का सदन, इस तरीके के नामों से भी जाना जाता है। ध्यान रखिएगा, ब्रिटेन में इसे कहा जाता है, जो वहाँ पर जो उनका निम्न सदन है उसको कहा जाता है हाउस ऑफ कॉमन्स, और अगर मैं अमेरिका की बात करूँ तो वहाँ पर इसको कहा जाता है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव। लेकिन अगर भारत की बात करें तो यहाँ पर इसको लोकसभा के नाम से जाना जाता है। तो आज हम जानने की कोशिश करेंगे दोस्तों, आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे लोकसभा के गठन के बारे में, इसके कंपोजिशन को पढ़ेंगे कि कितने लोग इसमें होते हैं, कैसे इसका गठन होता है। इसके अलावा दोस्तों जो लोकसभा में मेंबर्स होते हैं उनके निर्वाचन के बारे में पढ़ेंगे, उनके इलेक्शन के बारे में पढ़ेंगे। इसके अलावा जानने की कोशिश करेंगे कि क्या उनके लिए क्वालिफिकेशन चाहिए होती हैं, क्या वो अर्हताएं होती हैं जो किसी व्यक्ति में होनी चाहिए तभी वो लोकसभा का सदस्य बन सकता है। इसके अलावा कुछ निर्भरताओं के बारे में पढ़ेंगे कि वो कौन सी ऐसी चीज़ें होंगी कि अगर जो किसी व्यक्ति में हो तो वो लोकसभा का सदस्य बनने की योग्यता नहीं रखता है। इसके अलावा हम जानने की कोशिश करेंगे कि कोई सदस्य अगर अयोग्य है, वो योग्य नहीं है, तो इसका विनिश्चय कौन करेगा, ये डिसीजन कौन लेगा फाइनल। इसके अलावा दोस्तों हम यहाँ पर देखने की कोशिश करेंगे इनकी शपथ को कि जो मेंबर्स यहाँ पर आते हैं वो शपथ कैसे लेते हैं, शपथ किसके द्वारा उनको दिलाई जाती है। साथ ही हम देखेंगे कि जो हमारा संसद चलता है, लोकसभा चलती है, उसके अधिवेशन और गणपूर्ति को यहाँ पर समझेंगे कि उसके साल में कितने सेशन होते हैं, दो सेशन के बीच में कितना गैप हो सकता है, और अगर सेशन चलाना है तो मिनिमम कितने लोग होने चाहिए, ये सब हम इसमें समझने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा जो ऑफिसर्स होते हैं लोकसभा के, जिनमें अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होते हैं, इनको भी हम समझने की कोशिश करेंगे। और साथ ही देखेंगे कि जो लोकसभा का अध्यक्ष होता है इसके क्या अधिकार होते हैं और क्या इसको कार्य करने होते हैं। और साथ ही दोस्तों हम लास्ट में लोकसभा की शक्तियों को और उसके कार्यों को भी समझने की कोशिश करेंगे। तो इन सब के ऊपर आज हम अपना डिस्कशन को रखेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं लोकसभा के गठन से। तो जहां तक लोकसभा के गठन की बात है दोस्तों, जहां तक लोकसभा के गठन की बात है तो ध्यान रखिएगा, जब मैं मूल संविधान की बात करूं, एक तो आर्टिकल ध्यान रखिएगा 81 में बात की गई है लोकसभा के गठन के बारे में। आर्टिकल बहुत याद रखने की आवश्यकता होती नहीं है। देखिए, तो मूल संविधान में जो लोकसभा का गठन था दोस्तों, इसमें व्यवस्था की गई थी कि 500 लोगों से मिलकर लोकसभा का गठन होगा। कहने का मतलब कि जो लोकसभा की सदस्य संख्या हो सकती थी वो 500 हो सकती थी, लेकिन इसको समय-समय पर बढ़ाया गया है। दरअसल संविधान में यह भी व्यवस्था की गई थी कि प्रत्येक जनगणना के बाद, आप लोग जानते हैं भारत में प्रत्येक 10 साल में एक जनगणना होती है, तो ये व्यवस्था की गई थी कि प्रत्येक जनगणना के बाद एक परिसीमन आयोग का गठन किया जाएगा।
एक परिसीमन आयोग का गठन होगा और ये जो परिसीमन आयोग का गठन होगा दोस्तों, इस परिसीमन आयोग को ये बताना होता है कि जो हमारे देश में निर्वाचन क्षेत्र हैं उनको बढ़ाया जाए, जो निर्वाचन की सीटें हैं उनको बढ़ाया जाए, कम किया जाए। तो इस प्रकार की जो सिफारिशें होती हैं ये परिसीमन आयोग के द्वारा दी जाती हैं। तो इसकी व्यवस्था भारत के संविधान में की गई थी। हालाँकि आप देखेंगे समय समय पर जो लोकसभा की सीटें हैं इनको बढ़ाया गया है। जैसे कि जो सातवां संविधान संशोधन हुआ था 1956 में, वहां पर लोकसभा की सीटों को 500 से बढ़ाकर 525 कर दिया गया। फिर इकतीसवें संविधान संशोधन से इन्हें 545 कर दिया गया और छप्पनवां संविधान संशोधन, जिसको कि आप गोवा दमन एवं दीव पुनर्गठन अधिनियम के नाम से जानते हैं, उसके द्वारा इसको पाँच सौ बावन कर दिया गया। अब एक चीज यहाँ पर समझिएगा, जो ये पाँच सौ बावन सीटें यहाँ पर कर दी गई थी, इसमें इस बात का भी बंटवारा था कि कितनी कितनी सीटें होंगी जो राज्यों से आएंगे, कितने लोग होंगे जो यूनियन टेरिटरीज से आएंगे और कितने लोग होंगे जिनको राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किया जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, इन पाँच सौ बावन में से 530 सीटें तो आनी थी स्टेट से, आप लोग जानते हैं जो भारत में राज्य हैं वहां से आने थे 530 सदस्य। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर 20 सदस्य आने थे हमारे यूनियन टेरिटरीज से, जो हमारे केंद्र शासित प्रदेश होते हैं, और दो सदस्य आने थे एंग्लो इंडियन समुदाय से। आप लोग जानते हैं कि एंग्लो इंडियन के प्रतिनिधित्व के लिए भी भारतीय संविधान में व्यवस्था की गई है। जब आप भारतीय संविधान के आर्टिकल 331 को पढ़ेंगे तो वहां पर आपको देखने को मिलेगा कि लोकसभा और जो राज्य की विधानसभाएं होती हैं वहां पर जो आंग्ल भारतीय समुदाय के व्यक्ति होते हैं इनके प्रतिनिधित्व की भी व्यवस्था वहां पर की गई है कि अगर राष्ट्रपति को लगता है कि आंग्ल भारतीय जो लोग हैं इनका प्रतिनि-, इनका प्रतिनिधित्व लोकसभा में कम है तो इनकी नियुक्ति की जा सकती है। इसकी व्यवस्था आर्टिकल 331 में की गई है। हालांकि वर्तमान में ये व्यवस्था अब समाप्त कर दी गई है, उसके ऊपर अभी आएंगे हम। तो इतना स्पष्ट हो पाया कि जो पाँच सौ बावन स्ट्रेंथ हो सकती थी लोकसभा की, इसमें से 530 लोग आने थे स्टेट से, राज्यों से, और 20 लोग आने थे यूनियन टेरिटरी से, और दो तो जो राष्ट्रपति के द्वारा नॉमिनेटेड होते हैं एंग्लो इंडियन समुदाय से। लेकिन दोस्तों जो ये पाँच सौ बावन थी सारी सीटें अलॉट नहीं की गई, इनमें से जो सीटें अलॉट की गई वो की गई 545। तो 545 सीटें जो अलॉट की गई थी, तो इसमें से ध्यान रखिएगा इन 545 में से 530 मेंबर्स तो हमारे स्टेट से आए, तो मतलब स्टेट्स के लिए जो मैक्सिमम सीटें हो सकती थी वो मैक्सिमम सीटें अलॉट की जा चुकी हैं, 530 सीटें स्टेट्स को अलॉट की जा सक-, की जा चुकी हैं। इसके अलावा 13 मेंबर्स आते हैं दोस्तों हमारे यूनियन टेरिटरीज से। इन 13 में से भी 7 तो अकेले दिल्ली से ही आ जाते हैं और दिल्ली के अलावा बाकी जो 6 यूनियन टेरिटरीज तब होते थे वहां से आते थे। हालांकि अब तो जम्मू कश्मीर और जो हमारा लद्दाख है वो भी एक अलग से यूनियन टेरिटरी बन चुका है, उसका जब परिसीमन होगा तो उसके बाद उसके आंकड़े हमारे सामने आएंगे कि वहाँ पर अब सीटों की क्या संख्या होने वाली है। लेकिन फिलहाल हम जम्मू कश्मीर से पहले की बात कर रहे हैं। तो उस समय भारत में आप लोग जानते हैं कि सात यूनियन टेरिटरीज हुआ करती थी, तो इनमें से सात सीटें अकेले दिल्ली से आती थी जो कि यूनियन टेरिटरी है, और बाकी जो हमारी छः यूनियन यूनियन टेरिटरी हैं सभी जगह से एक एक सीट लोकसभा के लिए आती थी, और इस तरीके से यूनियन टेरिटरीज से तेरह सीटें आपके टोटल आती थी। ध्यान रखिएगा अभी यूनियन टेरिटरीज की सात सीटें वैकेंट हैं, सात और सीटें ऐसी हैं जो कि यूनियन टेरिटरीज को अलॉट की जा सकती हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा ये सात सीटें केवल और केवल यूनियन टेरिटरीज को ही अलॉट की जा सकती हैं, ये सात सीटें किसी भी राज्य को अलॉट नहीं की जा सकती हैं, क्योंकि राज्यों को जो 530 सीटें अलॉट की जा सकती थी वो 530 की 530 सीटें राज्यों को अलॉट की जा चुकी हैं। इसके अलावा दोस्तों जो लोकसभा थी इसमें जो हमारा एस सी एस टी समुदाय होता है इनके भी आरक्षण की व्यवस्था की गई थी। हालांकि ध्यान रखिएगा प्रारंभ में जो एस सी एस टी आरक्षण की व्यवस्था की गई थी वो 10 साल के लिए की गई थी कि 10 साल तक लोकसभा और जो राज्य की विधानसभाएं होती हैं वहां पर एस सी एस टी जो समुदाय होगा इसको आरक्षण दिया जाएगा। और ध्यान रखिएगा इस आरक्षण का जो आधार था वो थी इनकी जनसंख्या। कहने का मतलब कि इनका जो आरक्षण होगा वो इनकी जनसंख्या के आधार पर होगा। ऐसा नहीं कि हर राज्य में इनको फिक्स परसेंट ही आरक्षण मिलेगा, वो डिपेंड करेगा कि किस राज्य में इनकी जनसंख्या कितनी है, उसी जनसंख्या के अनुपात में इनको आरक्षण की व्यवस्था की गई थी। ये ये व्यवस्था आपको देखने को मिलेगी आर्टिकल 330 में। वहीं आर्टिकल 334 हमें बताता था कि जो ये आरक्षण की व्यवस्था एस सी एस टी समुदाय के लिए है ये आपका प्रारंभ में 10 साल तक के लिए ही रहेगी और 10 साल के बाद ही अगर इसको संसद के द्वारा नहीं बढ़ाया गया तो ये समाप्त हो जाएगी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ और प्रत्येक 10 साल में संसद के द्वारा इसको बढ़ाया गया। लास्ट टाइम इसको इससे पहले 2009 में बढ़ाया गया था, ध्यान रखिएगा तब नाइन्टी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ था और इसको 2020 तक के लिए बढ़ा दिया गया था। तो 2020 में 25 जनवरी को क्योंकि इसे समाप्त होना था, लेकिन जनवरी में आप देखेंगे 104th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हमारी Parliament के द्वारा किया गया और 104वें संविधान संशोधन के द्वारा इसको दोबारा बढ़ा दिया गया है और अब ये 2030 तक के लिए इसको बढ़ा दिया गया है। तो ध्यान रखिएगा जो 2030 तक के लिए जो एससी और एसटी समुदाय का आरक्षण लोकसभा में है या विधानसभाओं में है इसको दोबारा से बढ़ा दिया गया है, अब ये 2030 तक रहेगा। इसके अलावा दोस्तों जो हमारे आंग्ल भारतीय समुदाय के व्यक्ति हैं इनके लिए भी आरक्षण की व्यवस्था की गई है संविधान में। जैसे कि मैंने पहले बताया कि आर्टिकल 331 के तहत व्यवस्था की गई है कि जो एंग्लो इंडियन समुदाय के व्यक्ति होंगे इनको लोकसभा में और इसके अलावा जो स्टेट की विधानसभाएं होती हैं यहाँ पर आरक्षण की व्यवस्था की गई है। लोकसभा में इनको दो सीटों का आरक्षण था जबकि विधानसभा में एक सीट का। हालांकि ध्यान रखिएगा ये जो आरक्षण था ये डायरेक्ट इलेक्शन का नहीं था बल्कि ये आरक्षण था एक प्रकार से नॉमिनेशन का।
और नॉमिनेशन में यह शर्त थी कि अगर राष्ट्रपति को लगता है कि लोकसभा में इनका उचित प्रतिनिधित्व नहीं है, तो राष्ट्रपति को यह लगना आवश्यक था कि इनका लोकसभा में उचित प्रतिनिधित्व नहीं है, और अगर राष्ट्रपति को यह लग जाए तो वो दो मेंबर्स को लोकसभा के लिए नॉमिनेट कर सकता था। और अमूमन राष्ट्रपति को ऐसा हमेशा ही लगता था, ठीक है। क्यों? क्योंकि आप लोग जानते हैं कि जो भारत का प्रेसिडेंट है वो काम करता है किसके कहने पर? काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के कहने पर, जो हमारी मंत्रिपरिषद है उसके कहने पर काम करेगा। और मंत्रिपरिषद क्यों नहीं चाहेगी कि अगर उसको दो ऐसे मेंबर्स मिल रहे हैं जो लोकसभा में उसके पक्ष में वोटिंग करेंगे तो क्यों ना उन मेंबर्स को लोकसभा में लाया जाए। तो हमेशा ही जो हमारी मंत्रिपरिषद थी उसको ये लगता था कि भाई इनका प्रतिनिधित्व कम है, और हमेशा ही आंग्ल भारतीय समुदाय के दो लोग लोकसभा में नॉमिनेट किए जाते थे। लेकिन इस बार आप लोग जानते हैं इनके बारे में भी वही प्रावधान था कि इनिशियली ये भी 10 साल के लिए था और इसको भी 10-10 साल करके हम बढ़ाते गए। लेकिन इस बार क्योंकि जनवरी में इसको समाप्त होना था 2020 में, लेकिन 2020 जनवरी में आंग्ल भारतीयों की जो ये दो सीटें रिजर्व होती हैं लोकसभा में, इनको इस बार नहीं बढ़ाया गया है। तो अब कहने का मतलब कि 2020 के बाद आंग्ल भारतीय समुदाय का नॉमिनेशन नहीं हो पाएगा, ना तो लोकसभा में ना ही विधानसभा में। इनके नॉमिनेशन को या आप इनके रिजर्वेशन कह लीजिए, उसको अब समाप्त कर दिया गया है। कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट ध्यान रखिएगा कौन सा किया गया, तो वो किया गया था वन हंड्रेड फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। तो ये है दोस्तों भारत की वर्तमान की लोकसभा की स्थिति। तो अब वर्तमान में भारत की लोकसभा की क्या स्थिति है? वर्तमान में भारत की लोकसभा की ये स्थिति है कि टोटल मेंबर्स कितने हैं यहाँ पर, पाँच सौ बावन हो सकते हैं जो कि व्यवस्था की गई है। हालाँकि इसमें अब वो दो मेंबर्स नहीं होंगे जो एंग्लो इंडियन समुदाय से आए थे, और इनमें से 530 मेंबर्स आने हैं कहाँ से, हमारे स्टेट से, जो कि सारी की सारी सीटें अलॉट हो चुकी हैं। और इसके अलावा 20 मेंबर्स आने हैं हमारी यूनियन टेरिटरी से, जिनमें से कि 13 सीटें अलॉट हो चुकी हैं और यूनियन टेरिटरीज की 7 सीटें खाली हैं। तो वर्तमान में जो भारत की लोकसभा की स्ट्रेंथ होती है वो कितनी हो गई, वो हो जाती है आपकी 543, ठीक। प्लस अगर आप दो एंग्लो इंडियन जोड़ देंगे तो ये स्ट्रेंथ हो जाएगी 545। तो अभी जो प्रेजेंट में जो इंडियन लोकसभा की स्ट्रेंथ है दोस्तों वो 545 है, लेकिन अगर पूछा जाए कि कितनी हो सकती है तो वो 552 हो सकती है। उम्मीद करता हूं मैं इसको स्पष्ट करने में सफल रहा हूं। अब दोस्तों जो राज्यों को सीटों का आवंटन होता है वो किस आधार पर होता है? अब देखिएगा होता क्या है कि जो हमारे स्टेट्स होते हैं इनको निर्वाचन क्षेत्रों में बांटा जाता है। आपने देखा ना कि भाई ये जो 545 सीटें आएँगी और आपने देखा कि इनमें से 530 और जो आपने 20 सीटें देखी वो आपका स्टेट से और यूनियन टेरिटरीज से आनी है। तो प्रश्न यह है कि ये स्टेट और यूनियन टेरिटरीज को सीटें बांटी कैसे जाएँगी, किन आधारों पर बांटी जाएँगी? तो दरअसल होता क्या है कि जो हमारे स्टेट्स होते हैं या यूनियन टेरिटरीज होते हैं इनको निर्वाचन क्षेत्रों में बांटा जाता है।
निर्वाचन क्षेत्रों का मतलब आप ऐसे समझेगा, जैसे मैं यूपी का एग्जांपल लूँ तो यूपी में आप जानते हैं कि लोकसभा में यूपी को 80 निर्वाचन क्षेत्रों में बांटा गया। आप लोग जानते हैं कि यूपी से लोकसभा की 80 सीटें आती हैं तो यूपी को 80 निर्वाचन क्षेत्रों में बांटा गया है। अगर मैं दूसरे राज्यों का एग्जाम्पल लूँ, सपोज उत्तराखंड का ले लीजिए, तो उत्तराखंड को 5 निर्वाचन क्षेत्रों में बांटा जाता है। तो प्रत्येक राज्य को क्या किया जाता है कि कुछ निर्वाचन क्षेत्रों में बांट दिया जाता है। अब जब ये निर्वाचन क्षेत्र में किसी भी राज्य को बांटा जाता है दोस्तों, तो इसमें दो बातों का बहुत विशेष ध्यान रखा जाता है। पहली बात जिसका ध्यान रखा जाता है वो ये कि जिस रीति से किसी एक स्टेट में निर्वाचन क्षेत्रों को बांटा गया है उसी रीति से समस्त देश में बांटा गया हो। इतना क्लियर हो पाया? इसको एग्जांपल से ऐसे समझिएगा कि मान लीजिए कि कोई एक स्टेट आपका ए है और ए की जनसंख्या मान लीजिए है 5 लाख, और ए और ए में जो आपकी निर्वाचन क्षेत्र है लोकसभा के लिए वो है 5। ठीक, अब मान लीजिए कि कोई दूसरा स्टेट है बी, और बी की जो पॉपुलेशन है वो मान लीजिए वो है 15 लाख, और अब जो बी का जो निर्वाचन क्षेत्र है तो बी में इस हिसाब से निर्वाचन क्षेत्र कितने होने चाहिए? जब 5 लाख पे 5 निर्वाचन क्षेत्र ए राज्य को मिले हैं तो बी राज्य को 15 लाख की पॉपुलेशन पे कितने निर्वाचन क्षेत्र मिलने चाहिए? उस अकॉर्डिंग तो इनको 15 निर्वाचन क्षेत्र मिलने चाहिए। तो इस तरीके से निर्वाचन क्षेत्रों का विभाजन किया गया है जिसमें कि पूरे देश में एक ही जैसी विधि को अपनाया जा सके। तो एक तो इस बात का ध्यान रखा गया है कि संपूर्ण देश में एक ही जैसी विधि को अपनाया जा सके निर्वाचन क्षेत्र का आवंटन करते समय, और दूसरा ध्यान इस बात का रखा गया है कि एक ही स्टेट के भीतर, सपोज ये ए स्टेट है और इसके भीतर में 5 निर्वाचन क्षेत्र हैं। अब ये जो 5 निर्वाचन क्षेत्र इसके बीच में है, इस बात का विशेष ध्यान रखा जाना चाहिए कि पांचों निर्वाचन क्षेत्र में जनसंख्या का अनुपात एक जैसा हो। पांचों निर्वाचन क्षेत्र में जनसंख्या के अनुपात का एक जैसे का मतलब है दोस्तों कि जैसे सपोज ए में आपके 5 निर्वाचन क्षेत्र हैं, एक एक्स क्षेत्र है, एक वाई है, एक जेड है, एक आप डब्ल्यू ले लीजिए, एक वी ले लीजिए। तो ऐसा ना हो कि एक्स में तो आपकी जनसंख्या है जी 10 लाख और वाई में आप देख रहे हैं कि 2 लाख ही जनसंख्या है, ऊपर से आप जेड में देख रहे हैं कि 50,000 ही जनसंख्या है। तो इस प्रकार से विभाजन नहीं होना चाहिए। जो निर्वाचन क्षेत्रों का विभाजन राज्य के भीतर होना चाहिए उसमें जनसंख्या का अनुपात लगभग समान ही होना चाहिए। आप ऐसा कर सकते हैं कि एक्स में सपोज 10 लाख की जनसंख्या है, वाई में हो सकता है कि ये नौ लाख पचास हजार हो जाए, जेड में हो सकता है कि ये दस लाख पचास हजार हो जाए, डब्ल्यू में हो सकता है कि ये आपका नौ लाख अस्सी हजार हो जाए, वी में हो सकता है कि ये दस लाख बीस हजार हो जाए। तो इतना तो चल जाएगा, लेकिन बहुत ज़्यादा वहां पर अंतर जनसंख्या को लेकर सीटों के सापेक्ष नहीं आना चाहिए। तो कहने का मतलब एक राज्य के भीतर भी जो निर्वाचन क्षेत्र है उनका बंटवारा इस तरीके से होना चाहिए कि वो वहां की जनसंख्या के अनुपात में ही हो। तो उम्मीद करता हूं मैं समझा पाया हूं कि जो निर्वाचन क्षेत्र हैं इनका विभाजन किस प्रकार से किया जाता है।
परिसीमन आयोग में आपको पहले बता चुका हूँ कि यह व्यवस्था की गई थी कि प्रत्येक 10 वर्ष के पश्चात जो भी हमारी जनगणना होगी और उसके आंकड़े आएँगे तो उसके बाद एक परिसीमन आयोग का गठन किया जाएगा और परिसीमन आयोग का परिसीमन आयोग का कार्य ये बताना होता था, ये परामर्श देना होता था कि भाई जो हमारे निर्वाचन क्षेत्र है इनको बढ़ाया जाना है या फिर इनको घटाया जाना है या फिर जो हमारे आरक्षित वर्ग के लिए जो सीटें होती हैं उनको बढ़ाया जाना है। तो इस प्रकार की जो सिफारिशें होती थी ये परिसीमन आयोग के द्वारा दी जाती हैं। ध्यान रखिएगा, आज तक चार बार परिसीमन आयोग का गठन किया गया है। उन्नीस सौ बावन में किया गया था, फिर बासठ में किया गया, फिर बहत्तर में किया गया, फिर 2002 में किया गया। तो ध्यान रखिएगा, चार बार आज तक परिसीमन आयोग का गठन भारत में किया गया है। अब देखिएगा दोस्तों कि जो लोकसभा में 545 मेंबर्स आने होते हैं, माफ कीजिएगा 543, दो तो आपके नॉमिनेटेड आते हैं, जो 543 मेंबर आने होते हैं ये 543 मेंबर इलेक्टेड होते हैं। इन दो का आप जानते हैं कि वो नॉमिनेटेड हैं, अब ये इलेक्टेड होते हैं। तो अगला प्रश्न ये है कि भाई इनका इलेक्शन किस आधार पर होता है, कौन इनको वोट देता है, किस प्रकार का ये इलेक्शन होता है। तो देखिएगा कि जो यहाँ पर सदस्यों का निर्वाचन होता है दोस्तों, उसके लिए एक निर्वाचक मंडल होता है। निर्वाचक मंडल का मतलब एक इलेक्टोरेट कॉलेज उनके लिए होता है। और इस इलेक्टोरेट कॉलेज में क्या होता है कि आपका वयस्क मताधिकार के आधार पर वोटिंग होती है, जिसको आप एडल्ट फ्रेंचाइजी भी कहते हैं। एडल्ट फ्रेंचाइजी का यह मतलब हो दोस्तों कि भारत का कोई भी व्यक्ति जो भारत का एक तो नागरिक हो और ऊपर से जिसकी आयु 18 वर्ष पूर्ण कर चुका हो, वो 18 वर्ष की आयु का होना चाहिए, भारत का नागरिक होना चाहिए, पागल या दिवालिया नहीं होना चाहिए। तो अगर कोई ऐसा व्यक्ति है तो वो मतदान कर सकता है। तो इससे आप ये भी समझ गए होंगे कि लोकसभा के मेंबर्स का जो चुनाव होता है वो डायरेक्ट इलेक्शन होता है, वो प्रत्यक्ष निर्वाचन होता है। ध्यान रखिएगा, प्रत्यक्ष निर्वाचन होने के साथ साथ ये गुप्त भी होता है, ये सीक्रेट वोटिंग यहाँ पर होती है। आप लोकसभा के मतदान में गए होंगे तो आपने देखा होगा, आप अकेले वहाँ पर वोट देने जाते हैं, किसी को आप नहीं बताते हैं कि आपने किसको वहाँ पर मतदान किया है। तो एक गुप्त मतदान होता है और यहाँ पर डायरेक्ट वोटिंग होती है। हम लोग जो होते हैं, जो हमारे प्रतिनिधि होते हैं, उनका हम प्रत्यक्ष तौर पर निर्वाचन करते हैं, सीधे जाके उनको वोट करते हैं। एक चीज यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जब हमारा संविधान लागू हुआ था तो उस समय जो वयस्क मताधिकार की आयु रखी गई थी वो 21 वर्ष रखी गई थी कि जो, जो भी व्यक्ति 21 वर्ष की आयु का होगा वो मतदान कर सकता है। लेकिन फिर हमने बाद में सिक्सटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया और फिर हमने इस 21 वर्ष की आयु को घटाकर 18 वर्ष कर दिया। तो वर्तमान सिनेरियो में ये स्थिति है कि कोई भी व्यक्ति जो 18 वर्ष की आयु को प्राप्त कर चुका है और भारत का नागरिक है, वो सीधे जाकर मतदान कर सकता है, वो अपना वोट किसी को दे सकता है। तो इसमें निर्वाचक मंडल कौन हुए? निर्वाचक मंडल हुए सभी वयस्क। स्पष्ट हो पाया इतना। इसके अलावा दोस्तों निर्वाचन पद्धति मैं आपको बता ही चुका हूं। निर्वाचन पद्धति इसमें क्या होती है आपकी? डायरेक्ट पद्धति के द्वारा निर्वाचन होता है, डायरेक्ट इलेक्शन होता है और डायरेक्ट इलेक्शन भी आपका गुप्त मतदान यहाँ पर किया जाता है।
आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अब बात करते हैं जो हमारे लोकसभा के सदस्य होते हैं इनकी अर्हताओं के बारे में, या फिर आप ये समझ सकते हैं कि वो कौन से लोग होंगे जो कि लोकसभा का सदस्य बनने के लिए योग्य होंगे। तो जहाँ तक योग्यता की बात है दोस्तों, सबसे पहली योग्यता तो आपके पास ये होनी चाहिए कि आप भारत के नागरिक हों। किसी व्यक्ति को भारत का नागरिक होना जरूरी है अगर उसे लोकसभा का सदस्य चुना जाना है। इसके अलावा उसकी आयु कम से कम 25 वर्ष होनी चाहिए। 25 वर्ष से कम अगर उसकी आयु हुई तो वो लोकसभा का सदस्य नहीं बन सकता है। हाँ, 25 से अगर ज़्यादा होती है तो वहाँ पर कोई समस्याएँ नहीं है। इसके अलावा दोस्तों उसके पास वो भी सभी योग्यताएँ होनी चाहिए जो भारत की संसद ने विधि के द्वारा निर्धारित की हों। ठीक, तो मतलब यहाँ पर जो बाकी की जो बाकी आपके पास क्या योग्यताएँ होनी चाहिए ये डिसाइड करने का अधिकार दिया गया था Parliament को, भारत की संसद को। और जब भारत की संसद को यह अधिकार दिया गया दोस्तों, तो भारत की संसद ने यहाँ पर एक एक्ट बनाया जिसे कहा जाता है जन प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन, पीपल रिप्रेजेंटेशन एक्ट 1951 के नाम से इसको जाना जाता है। और इसके तहत कुछ प्रावधान किए गए हैं जो हमारे लिए यहाँ पर जानने आवश्यक है, उसको हम यहाँ पर जान लेते हैं। तो जन प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के तहत दोस्तों पहला प्रावधान है आपका आरक्षित आरक्षित सीट को लेकर। देखिए, आरक्षित सीट आप लोग जानते हैं कि दो आरक्षित सीटें हैं, एक तो एस सी की और एक एस टी की। तो ये ये प्रावधान यहाँ पर किया गया है कि अगर आपको किसी एस सी या एस टी सीट से चुनाव लड़ना है तो आपके लिए बहुत जरूरी होगा कि आप भारत के किसी भी भाग से इन वर्गों के सदस्य हों। एग्जाम्पल से ऐसे समझेगा कि सपोज आपको मध्य प्रदेश की किसी सीट से चुनाव लड़ना है जो कि आपका एससी के लिए आरक्षित है, आपको मध्य प्रदेश की एक सीट से चुनाव लड़ना है जो एससी के लिए आरक्षित है, तो इस सीट से चुनाव लड़ने के लिए आपके लिए ये जरूरी है कि आपको भारत के किसी न किसी क्षेत्र में एससी कम्युनिटी का ही होना चाहिए। अगर आप एससी कम्युनिटी के नहीं होंगे तो आप इस एससी सीट से चुनाव नहीं लड़ सकते। हालाँकि ध्यान रखिएगा, ये जरूरी नहीं है कि आपको एमपी में ही एससी कम्युनिटी से होना चाहिए। हो सकता है आप यूपी से हो एससी कम्युनिटी से, हो सकता है आप गुजरात से हो एससी कम्युनिटी से, उसका कोई इश्यू नहीं है, लेकिन एससी कम्युनिटी से होना यहाँ पर जरूरी है। कहने का मतलब जो रिजर्व सीटें हैं वो रिजर्व कम्युनिटी ही उन सीटों को भर सकती है, कोई अन्य व्यक्ति उन सीटों को नहीं भर सकता है। और कमोबेश यही स्थिति है एसटी सीटों के लिए भी, एसटी एसटी की जो सीटें रिजर्व होंगी उनके लिए भी यही स्थिति है। ध्यान रखिएगा, ये जो प्रावधान है दोस्तों ये नॉर्थ ईस्ट पर लागू नहीं होता है। जो भारत के पूर्वोत्तर के राज्य हैं, हमारे असम हो गया, अरुणाचल हो गया, नागालैंड हो गया, मणिपुर हो गया, त्रिपुरा हो गया, वहां पर यह प्रावधान लागू नहीं होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। इसके अलावा दूसरा प्रावधान जो इसमें था दोस्तों वो ये कि आपको अगर किसी भी स्थान से चुनाव लड़ना है तो उसके लिए जरूरी नहीं है कि आपका नाम वहीं की निर्वाचन नामावली में दर्ज हो। कहने का मतलब जैसे कि अभी मैंने आपको समझाया, एक दूसरे एग्जाम्पल से समझिएगा। मान लीजिए कि आपको यूपी की वाराणसी सीट से चुनाव लड़ना है, जहाँ से कि हमारे प्रधानमंत्री चुनाव लड़ते हैं, ठीक। तो उसके लिए जरूरी नहीं है कि आपका नाम यूपी की जो वाराणसी सीट है इसकी जो निर्वाचन नामावली है उसी में आपका नाम दर्ज हो। अगर आपका नाम सपोज मान लीजिए कि उत्तराखंड की निर्वाचन नामावली में दर्ज है, तब भी आप यूपी की वाराणसी सीट से चुनाव लड़ सकते हैं। आपका नाम गुजरात की निर्वाचन नामावली में दर्ज है, तब भी आप वाराणसी सीट से चुनाव लड़ सकते हैं। बस आपका नाम भारत के किसी भी क्षेत्र में की निर्वाचन नामावली में दर्ज होना चाहिए, तो आप कहीं से भी चुनाव लड़ सकते हैं। तो ये दो यहाँ पर प्रमुख प्रावधान थे। इसके अलावा दोस्तों अगली बात है कि भाई वो कौन लोग होंगे, किन आधारों पर कोई लोकसभा का सदस्य नहीं बन सकता है, वो कौन से आधार हैं जिनके आधार पर कोई व्यक्ति लोकसभा का सदस्य नहीं बन सकता है, या फिर आप इसको कह सकते हैं डिस्क्वालिफिकेशन के आधार। कौन-कौन होंगे जो कि डिस्क्वालीफाई हो जाएँगे लोकसभा का सदस्य बनने से। तो सबसे पहले तो वो व्यक्ति दोस्तों डिस्क्वालीफाई हो जाएगा जो कोई लाभ का पद धारण करता हो, चाहे वो भारत सरकार के अधीन करता हो या राज्य सरकार के अधीन करता हो, किसी के भी अधीन अगर वो लाभ का पद धारण करता हो तो वो अयोग्य होगा, वो लोकसभा का मेंबर नहीं बन सकता है। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, मैं पहले भी बता चुका हूँ कि जो मंत्री का पद होता है ये लाभ का पद नहीं होता है, चाहे आप राज्य में मंत्री हो चाहे केंद्र में मंत्री हो। इसके अलावा उपराष्ट्रपति, राष्ट्रपति के पद को भी लाभ का पद नहीं माना जाता है। इसके अलावा दोस्तों अगर कोर्ट ने किसी व्यक्ति को पागल या दिवालिया घोषित किया है तो बिल्कुल वो भी डिस्क्वालीफाई हो जाएगा, वो लोकसभा के इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता है। इसके अलावा अगर कोई भारत का नागरिक नहीं है या फिर उसने किसी विदेशी राज्य की नागरिकता ले ली है तो वो भी लोकसभा के इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता, वो योग्य नहीं होगा। इसके अलावा अगर कोई दल बदल कानून के तहत अयोग्य ठहराया गया हो तो उसको भी यहाँ पर डिस्क्वालीफाई समझा जाता है, उसको भी वो भी यहाँ पर लोकसभा का सदस्य बनने के योग्य नहीं होगा। और दल बदल कानून पे हम एक अलग से डेडिकेटेड वीडियो बना चुके हैं, उसको आप देख लीजिएगा। इसके अलावा दोस्तों व्यवस्था की गई है कि वो लोग भी आपका निर्योग्य होंगे या फिर वो भी डिस्क्वालीफाई होंगे जो कि जो जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 है इसके तहत अयोग्य हो। मतलब जो जनप्रतिनिधित्व 1951 हमारा है इसमें जो प्रावधान किए गए हैं अगर कोई उनको पूरा नहीं करता है या फिर उसके तहत अयोग्य होता है तो उसको भी यहाँ पर अयोग्य माना जाता है। और जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951 के तहत क्या-क्या प्रावधान किए गए हैं कि भाई अगर आप चुनावी अपराधी या फिर चुनाव में भ्रष्ट आचरण के लिए आप दोषी सिद्ध हुए हों तो भी आप लोकसभा के सदस्य बनने के लिए अयोग्य होंगे, आप सदस्य नहीं बन सकते। चुनावी अपराधी से मतलब कि आपने कोई बूथ कैप्चरिंग की हो या सरकारी मशीनरी का इस्तेमाल किया हो चुनाव जीतने के लिए या किसी गलत तरीके का आपने अपनाया हो अपने चुनाव को जीतने के लिए, तो इस तरीके का अगर आपके ऊपर दोष सिद्ध हुआ है तो आप लोकसभा के सदस्य नहीं बन सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको किसी अपराध के लिए दो वर्ष का कारावास हुआ है तो भी आप लोकसभा के मेंबर नहीं बन सकते। हालाँकि जब आपका ये कारावास पूरा हो जाएगा और इसको किए हुए आपको पाँच साल पूरे हो जाएँगे, तब आप दोबारा लोकसभा के मेंबर बन सकते हैं। लेकिन अभी अगर आपको दो वर्ष का कारावास हुआ है तो आप लोकसभा के मेंबर नहीं बन सकते। इसके अलावा अगर आपने एक फिक्स टाइम पीरियड के अंदर में जो आपने चुनावी खर्च किया है उसका विवरण अगर आपने चुनाव आयोग को नहीं दिया तो तब भी आप लोकसभा की योग्यता खो देंगे और आप लोकसभा के सदस्य नहीं बन पाएँगे। इसके अलावा अगर आप कोई लाभ का पद धारण करते हैं, इसके बारे में पहले भी बात कर चुका हूँ, तो भी आप अयोग्य हो जाएँगे। और ध्यान रखिएगा, लाभ के पद की यहाँ पर बात की गई है किसमें, किसी भी ऐसे निगम में जहाँ पर सरकार की हिस्सेदारी 25% या इससे ज़्यादा हो। तो कोई भी ऐसा निगम जहाँ पर सरकार की हिस्सेदारी 25% या उससे ज़्यादा है, वहाँ पर भी अगर आप कोई लाभ का पद धारण करते हैं तो भी आप अयोग्य हो जाएँगे। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपको किसी सरकारी सेवा से भ्रष्टाचार या अनिष्ठा के आधार पर बर्खास्त किया गया हो तो भी आप अयोग्य हो जाते हैं, तो भी आप लोकसभा के मेंबर नहीं बन सकते हैं। और इसके अलावा दोस्तों, आप एक कोई भी व्यक्ति एक ही समय पर दो सदनों का सदस्य नहीं बन सकता। दो सदनों से क्या मतलब है, ना तो आप एक ही टाइम पे लोकसभा और राज्यसभा के मेंबर बन सकते हैं। अगर आप एक ही समय पे लोकसभा या राज्यसभा के मेंबर हैं तो आपको एक ही सदस्यता छोड़नी पड़ेगी। आप जिसकी चाहें, वैसे नॉर्मली आपकी लोकसभा की सदस्य, राज्यसभा की सदस्यता ही यहाँ पर छोड़ देते हैं। इसके अलावा ऐसा भी नहीं हो सकता कि आप Parliament के भी मेंबर हैं और आप स्टेट लेजिस्लेचर के भी मेंबर हैं। कहने का मतलब जो हमारा विधानमंडल है उसके भी मेंबर हैं, आप एक ही के मेंबर रह सकते हैं। या तो आप Parliament के मेंबर होंगे या आप स्टेट लेजिस्लेचर के मेंबर होंगे। तो ध्यान रखिएगा, एक ही समय पर कोई भी व्यक्ति ना तो एक साथ संसद के दोनों सदनों का मेंबर हो सकता है और ना ही संसद का और राज्य विधानमंडल का मेंबर एक साथ हो सकता है। अगर कोई ऐसा रहता है तो उस, वो भी आपका अयोग्य हो जाएगा या फिर उसको एक सीट को यहाँ पर त्याग करना पड़ेगा। अगला प्रश्न आता है दोस्तों कि कोई सदस्य अयोग्य है, इसके संबंध में विनिश्चय कौन करेगा, ये डिसीजन कौन लेगा? तो ध्यान रखिएगा, इसका जो डिसीजन लिया जाता है वो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा लिया जाता है। ठीक, और राष्ट्रपति ये डिसीजन इंडिपेंडेंटली नहीं लेता है सामान्यतः। राष्ट्रपति इस बारे में जो भारत का इलेक्शन कमीशन है, भारत का निर्वाचन आयोग है, उससे परामर्श करता है और उसकी राय के अनुसार ही यहाँ पर राष्ट्रपति के द्वारा कार्य किया जाता है। यहाँ पर एक चीज ध्यान रखिएगा कि जो दल बदल वाला डिसीजन है, ध्यान रखिएगा, वो राष्ट्रपति नहीं लेता है। दल बदल वाला डिसीजन कौन लेता है? दल बदल वाला डिसीजन लेता है जो भी हाउस का अध्यक्ष होता है। अगर राज्यसभा होगा तो राज्यसभा का सभापति, लोकसभा होगी तो लोकसभा का अध्यक्ष, और अगर विधानसभा होता है तो विधानसभा का अध्यक्ष। लेकिन जो बाकी की आपकी अयोग्यता के संबंध में जो भी प्रश्न होंगे उनका जो डिसीजन होगा वो भारत के राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है और भारत का राष्ट्रपति ऐसा करता है निर्वाचन आयोग के परामर्श पर।
अगली बात है दोस्तों लोकसभा के कार्यकाल के बारे में। लोकसभा का कार्यकाल कितना होता है, तो ध्यान रखिएगा जो लोकसभा का कार्यकाल होता है वो उसकी पहली बैठक से और पाँच साल तक होता है। सामान्यतः पाँच साल का कार्यकाल हमारी लोकसभा का होता है, लेकिन पाँच साल से पहले भी लोकसभा का विघटन किया जा सकता है। कैसे? अगर भारत का प्रधानमंत्री राष्ट्रपति को ऐसा करने को कहे। आज तक ऐसा हुआ भी बहुत बार है कि जब हमारी लोकसभा पहले विघटित हुई है, उन्नीस सौ उन्नीस सौ सत्तर याद कीजिए जब इंदिरा गांधी ने समय से पहले ही लोकसभा का विघटन करवा दिया था। इसके अलावा 1977 में भी हमारी लोकसभा समय से पहले विघटित हुई थी। 1980 में आप देखेंगे समय से पहले हमारी लोकसभा विघटित हुई थी। इसके अलावा नाइन्टीज़ का जो टाइम पीरियड था वहाँ पर तो लगातार ही लोकसभा समय से पहले विघटित हो रही थी। 2004 में आप देखेंगे अटल बिहारी वाजपेयी साहब ने राष्ट्रपति को परामर्श किया था कि लोकसभा को विघटित कर दीजिए, वहाँ पर भी समय से पहले हुई थी। तो सामान्यतः लोकसभा का कार्यकाल अपनी प्रथम बैठक से पाँच वर्ष होता है, लेकिन अगर प्रधानमंत्री चाहें तो वो राष्ट्रपति से परामर्श करके पाँच साल से पहले भी लोकसभा का विघटन करवा सकते हैं। एक चीज यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि सामान्य परिस्थितियों में लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष है, लेकिन अगर परिस्थितियाँ असामान्य हैं, कहने का मतलब अगर नेशनल इमरजेंसी है, तो नेशनल इमरजेंसी के समय जो हमारे देश की Parliament होती है उसके पास ये पावर है कि वो एक बार में लोकसभा के टर्म को एक साल के लिए बढ़ा सकती है। ध्यान रखिएगा, एक बारी में एक साल के लिए। हालाँकि हमने इमरजेंसी के प्रोविजन को डिस्कस किया है, वहां पर मैंने इसको डिस्कस किया था। तो Parliament के पास ये पावर होती है कि वो एक बार में लोकसभा के टर्म को एक बार एक साल के लिए बढ़ा सकती है। यही हमने 1975 की जो इमरजेंसी थी तो आपने देखा था कि एक एक साल करके दो बार वहां पर लोकसभा के टर्म को बढ़ाया गया था। हालाँकि जब इमरजेंसी का प्रोक्लेमेशन वापस ले लिया जाएगा, उद्घोषणा को वापस ले लिया जाएगा, तो उसके छह माह से ज्यादा तक ये व्यवस्था जारी नहीं रहेगी। कौन सी व्यवस्था? जो कि आपने एक साल के लिए बढ़ाया था, ये व्यवस्था तब जारी नहीं रहेगी जब आप इमरजेंसी को वापस ले लेंगे और उसके छह महीने के बाद। एक चीज यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जहां तक लोकसभा के कार्यकाल का संदर्भ है, बयालीसवां संविधान संशोधन किया गया था 1976 में, जहां पर यह व्यवस्था की गई थी कि लोकसभा का कार्यकाल अब छह वर्ष होगा। हालाँकि ये व्यवस्था ज़्यादा दिन चल नहीं पाई और चवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा इसको दोबारा उलट उलट दिया गया और जो लोकसभा का कार्यकाल था उसको फिर से पाँच साल कर दिया गया था। मूल संविधान में भी पाँच साल था और दोबारा इसको पाँच साल कर दिया गया। लेकिन हाँ, जानकारी के लिए ध्यान रखिएगा कि बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा इसको छह साल किया गया था इंदिरा गांधी जी के द्वारा। इसके अलावा दोस्तों बात होती है लोकसभा में जो सदस्य निर्वाचित होकर आएँगे उनको शपथ कौन दिलाएगा भाई? तो जहाँ तक उनके शपथ का प्रावधान है दोस्तों, शपथ के बारे में कहा गया है कि या तो राष्ट्रपति दिलवाएगा या फिर राष्ट्रपति किसी व्यक्ति को नियुक्त करेगा और वो लोकसभा के सदस्यों को शपथ दिलवाएँगे। लेकिन सामान्यतः होता क्या है दोस्तों, राष्ट्रपति के द्वारा एक व्यक्ति नियुक्त किया जाता है जिसको कहा जाता है प्रोटेम स्पीकर। प्रोटेम स्पीकर सामान्यतः उस व्यक्ति को नियुक्त किया जाता है कि जो नई लोकसभा चुन के आई है, नई लोकसभा निर्वाचित होकर जो आई है, जो उसका सबसे सीनियर मेंबर होता है।
उसके उसके सबसे सीनियर मेंबर को सामान्यतः प्रोटेम स्पीकर यहाँ पर नियुक्त किया जाता है और इस प्रोटेम स्पीकर का केवल इतना काम होता है कि जो नई लोकसभा चुनकर आई हैं, जो नए मेंबर्स वहाँ पर चुन के आए हैं, इनको वो शपथ दिलाए। जैसे ही इनकी शपथ पूरी होती है तो इसका जो ये पद होता है जिसको प्रोटेम स्पीकर कहा जाता है, ये पद भी यहाँ पर समाप्त हो जाता है। तो इसका काम केवल और केवल इतना होता है कि लोकसभा में जो नई इस समय लोग चुनकर आए हैं उनको शपथ इसके द्वारा यहाँ पर दिलाई जाती है। तो ध्यान रखिएगा, जो नई लोकसभा होती है उसको शपथ दिलाने का काम राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त व्यक्ति के द्वारा किया जाता है, लेकिन सामान्य परिस्थितियों में राष्ट्रपति जिस व्यक्ति को नियुक्त करता है वो कहलाता है हमारा प्रोटेम स्पीकर। जहाँ तक वेतन और भत्तों की बात है दोस्तों, तो ध्यान रखिएगा ये संसद के द्वारा निर्धारित किए जाते हैं। संसद जो निर्धारित करे वही वेतन एवं भत्ते हमारे सांसदों को दिए जाते हैं, हमारे एमपीज को दिए जाते हैं। वर्तमान में कोविड नाइन्टीन के दौर में आप लोग जानते हैं कि अप्रैल में एक ऑर्डिनेंस लाया गया था और उसके द्वारा यह तय कर दिया गया कि जो आपके एमपीज होंगे इनकी जो सैलरी होगी वो एक लाख रुपए होगी, एक लाख रुपए पर मंथ। ध्यान रखिएगा इसमें थर्टी परसेंट की कटौती की गई थी, तो थर्टी परसेंट की कटौती करने के बाद जो इनकी वर्तमान में सैलरी है वो एक लाख पर मंथ है। हालाँकि इसको एक साल के लिए प्रोविजन किया गया है। अगर भारत कोविड से बाहर आ जाता है तो दोबारा से जो थर्टी परसेंट डिक्रीज इनकी सैलरी में किया गया है उसको वापस से बढ़ा दिया जाएगा, लेकिन इनके वेतन एवं भत्ते से संबंधित उनको वही कुछ मिलेगा जो कि संसद के द्वारा निर्धारित किया जाता है। संसद इसके लिए कानून बनाती है। आगे बात करते हैं दोस्तों अधिवेशन और गणपूर्ति के बारे में, सेशन और कोरम के बारे में। तो जहां तक सेशन और कोरम की बात है दोस्तों, तो ध्यान रखिएगा कि जो लोकसभा के दो सेशन होंगे, लोकसभा का पहला सेशन और लोकसभा का दूसरा सेशन, तो लोकसभा के किन्हीं भी दो सेशन के बीच में सिक्स मंथ से ज़्यादा का गैप नहीं हो सकता है। कहने का मतलब कि जो फर्स्ट सेशन की लास्ट डेट थी और जो सेकंड से, सेकंड सेशन की जो बैठने की पहली डेट है, इन दोनों डेट्स के बीच में छह महीने का गैप नहीं हो सकता है। ठीक, तो इसीलिए आप देखेंगे कि एक साल में जो लोकसभा के हैं वो कम से कम दो सेशन तो होते ही होते हैं। और सेशन बुलाए किसके द्वारा जाते हैं, तो ध्यान रखिएगा सेशन बुलाए जाते हैं भारत के राष्ट्रपति के द्वारा, प्रेसिडेंट के द्वारा लोकसभा का सेशन या अधिवेशन बुलाया जाता है। और दो सेशन के बीच में छह महीने से ज्यादा का अंतर नहीं हो सकता, इसका स्पष्ट प्रावधान भारत के संविधान में किया गया है। और ये छह महीने कौन से हैं? पहली बैठक की इसमें अंतिम तारीख अंतिम तारीख देखी जाती है और जो दूसरी बैठक है या फिर अब होने वाली बैठक है उसकी पहली तारीख देखी जाती है जिस दिन वो बैठक प्रारंभ होती है। तो इन दोनों तारीखों के बीच में छह माह से ज्यादा का गैप नहीं हो सकता है। तो स्पष्ट हो गया कि एक साल में दो बैठक तो कम से कम लोकसभा की होगी ही होगी, लेकिन सामान्यतः आप देखेंगे तो भारत में तीन बैठक होती है। एक को कहा जाता है बजट सत्र, जिसमें कि बजट पेश किया जाता है। उसके बाद एक होता है मानसून सत्र, क्योंकि ये मानसून के टाइम पे होता है, और एक होता है हमारा शीतकालीन शीतकालीन सत्र, ये क्योंकि सर्दियों में होता है तो इसको कहा जाता है शीतकालीन सत्र।
इसके अलावा दोस्तों लोकसभा की बैठक के लिए गणपूर्ति का होना आवश्यक है। ध्यान रखिएगा, गणपूर्ति का मतलब है कि वो मिनिमम मेंबर्स कितने चाहिए जिससे कि लोकसभा का सेशन चल सके। अगर इससे कम संख्या होगी तो लोकसभा का सेशन नहीं चल पाएगा। तो दोस्तों जो गणपूर्ति होती है वो ध्यान रखिएगा, वो होती है सदन की कुल सदस्य संख्या का दसवां भाग, मतलब जो आपके हाउस की स्ट्रेंथ है उसका वन बाई टेन जो होता है वो हमारी गणपूर्ति होती है। तो अगर लोकसभा का सपोज आप मान लीजिए कि 500 की सदस्य संख्या है, तो अगर लोकसभा को चलना है तो उसके लिए जरूरी है कि इसके वन बाई टेन मेंबर्स, कहने का मतलब 50 मेंबर वहां पर प्रेजेंट होने चाहिए, तभी लोकसभा का सेशन चल पाएगा, क्योंकि गणपूर्ति का होना आवश्यक होता है सेशन को चलाने के लिए। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों कि अगर कि किन परिस्थितियों में जो हमारे लोकसभा के मेंबर्स हैं उनका पद रिक्त हो सकता है। ठीक, 545 मेंबर वहां पर बैठते हैं तो वो कौन सी परिस्थितियां हो सकती हैं कि जिनमें इनका पद रिक्त हो जाता है। ध्यान रखिएगा, एक कंडीशन तो सीधे सीधे इनकी डेथ हो सकती है कि अगर किसी सांसद की मृत्यु हो जाती है तो, तो उसका पद रिक्त हो ही जाएगा। जो बाकी के प्रावधान है उन पर हम देखते हैं। पहली बात तो यह है दोस्तों कि दोहरी सदस्यता पर मान लीजिए कि कोई एक मेंबर है वो लोकसभा का भी मेंबर बन गया और राज्यसभा का भी मेंबर बन गया, तो ऐसे में उसको एक सीट तो खाली करनी ही पड़ेगी, तो एक सीट आपकी रिक्त हो जाएगी। क्लियर है। इसके अलावा हो सकता है कि कोई जो मेंबर हो वो Parliament का भी मेंबर बन जाए, मतलब लोकसभा राज्यसभा में से कहीं का मेंबर बन जाए और किसी विधानसभा के विधानसभा का भी मेंबर बन जाए, तो ऐसी स्थिति में भी उसको एक सीट रिक्त करनी होती है। हो सकता है कि वो Parliament की सीट को रिक्त कर दे, जैसे कि हमारे योगी आदित्यनाथ जी थे, जब उनको उत्तर प्रदेश का मुख्यमंत्री बनाया गया तो उन्होंने अपने Parliament की सीट को वहां पर रिक्त कर दिया गया, गया कर दिया था और यूपी की विधानसभा में सीट ग्रहण उसके बाद कर ली थी। दूसरी कंडीशन है दोस्तों निरर्हता, जो हम देख चुके हैं डिस्क्वालिफिकेशन। तो अगर डिस्क्वालीफाई कोई हो जाता है तो, तो उसकी सीट खाली हो ही जाती है। इसके अलावा अगर कोई अपना पद त्याग दे, ठीक, कोई अपना रेजिग्नेशन वहाँ पर आ, स्पीकर को दे दे तो भी उसकी सीट खाली हो जाएगी। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखेगा, स्पीकर इसके रेजिग्नेशन को लेने के लिए बाध्य नहीं होता है। अगर स्पीकर को ये लगा कि इसने स्वेच्छा से रेजिग्नेशन नहीं दिया है, इसके ऊपर दबाव डाला गया है, तो स्पीकर इसका रेजिग्नेशन लेने के लिए मना भी कर सकता है। इसके अलावा दोस्तों अनुपस्थिति की स्थिति में भी इनका रिक्त इनका स्थान रिक्त हो सकता है। अनुपस्थिति कैसे कि अगर जो सदन की कार्यवाही है उसमें लगातार 60 दिन तक ये बिना सदन की आज्ञा के अनुपस्थित रहते हैं, मतलब बिना सदन से परमिशन लिए अगर कोई मेंबर 60 दिन तक सदन से अनुपस्थित रहता है तो भी जो इसका पद है वो रिक्त हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों अगर न्यायालय किसी व्यक्ति के चुनाव को अमान्य या शून्य घोषित कर देगा तो भी उसकी जो सीट है वो आपकी खाली हो जाती है। इसके अलावा अगर हाउस ने ही उसको निष्कासित कर दिया, हाउस ने ही उसको निकाल दिया तो भी उसकी सीट रिक्त हो जाएगी। या फिर हो सकता है कि वो व्यक्ति राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति चुन लिया गया हो, तो अगर राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति बन जाएगा तो उसको अपनी सीट रिक्त करनी पड़ेगी। या फिर उस व्यक्ति को हो सकता है कि किसी राज्य का राज्यपाल बना दिया गया हो तो उस स्थिति में भी उसका पद जो है वो रिक्त हो जाता है, उसके स्थान रिक्त हो जाता है।
अब हम बात करते हैं दोस्तों लोकसभा के ऑफिसर्स के बारे में। ध्यान रखिएगा, दो प्रमुख ऑफिसर्स होते हैं लोकसभा के, एक होते हैं लोकसभा के स्पीकर, लोकसभा के अध्यक्ष, और दूसरे होते हैं लोकसभा के डेप्यूटी स्पीकर या लोकसभा के उपाध्यक्ष। तो जहाँ तक लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की बात है दोस्तों, तो आर्टिकल 93 में जब आप जाएँगे तो यहाँ पर स्पष्ट लिखा गया है कि लोकसभा की जिस दिन पहली बैठक होगी, नई लोकसभा की पहली बैठक होगी, उस दिन वो अपने मेंबर में से एक को तो स्पीकर चुन लेंगे और एक को डिप्टी स्पीकर चुन लेंगे। तो ध्यान रखिएगा, जो स्पीकर और डिप्टी स्पीकर होते हैं ये लोकसभा अपने ही मेंबर में से चुनती है, बाहर से नहीं आता है। जैसे कि राज्यसभा में आपने देखा था कि राज्यसभा का जो चेयरमैन होता है वो भारत का उपराष्ट्रपति होता है, राज्यसभा उनको नहीं चुनती है। लेकिन जहाँ तक लोकसभा के स्पीकर और डिप्टी स्पीकर की बात है तो इनको लोकसभा अपने ही मेंबर्स में से चुन लेती है। और जो आपका स्पीकर और डिप्टी स्पीकर होता है, इन दोनों का कार्यकाल भी 5 वर्ष होता है, जो कि लोकसभा का होता है। एक बात यहाँ पर ध्यान रखिएगा, जो स्पीकर होता है वो जब हमारी लोकसभा डिसॉल्व हो जाती है तो वो त्यागपत्र नहीं देता है। ध्यान रखिएगा, स्पीकर अपने पद पर तब तक बना रहता है जब तक कि अगली जो लोकसभा होगी, नेक्स्ट जो लोकसभा होगी, इसका गठन नहीं हो जाता। तो अगली लोकसभा का जब गठन होगा तब जो स्पीकर होता है अपने पद से त्यागपत्र देता है, वरना वो तब तक अपने पद पर बना रहता है। इसके अलावा दोस्तों ध्यान रखेगा, जो अध्यक्ष होता है यह अपना त्यागपत्र उपाध्यक्ष को देता है और जो उपाध्यक्ष होता है यह अपना त्यागपत्र अध्यक्ष को देता है। इनका अगर कभी अपने पद को खाली करने का मन हो तो एक दूसरे को त्यागपत्र दे सकते हैं। अध्यक्ष देता है उपाध्यक्ष को, उपाध्यक्ष देता है अध्यक्ष को, और इस तरीके से इनका पद खाली हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों जो लोकसभा के मेंबर्स हैं वो भी इनको इनके पद से हटा सकते हैं। बस इसके लिए आवश्यक यह है कि चौदह दिन पहले इनको सूचना देनी होगी, चाहे आपको अध्यक्ष को हटाना है चाहे उपाध्यक्ष को हटाना है। चौदह दिन पहले आपको इनको इसकी सूचना देनी होती है कि आपको पद से हटाया जा रहा है, और उसके बाद प्रस्ताव पारित करके या संकल्प पारित करके लोकसभा इनको इनके पद से हटा सकती है। इसके अलावा दोस्तों एक चीज ध्यान रखिएगा कि जिस समय अध्यक्ष या फिर उपाध्यक्ष को उनको पद से हटाने के लिए विचार चल रहा होगा लोकसभा में, इसको विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा कि जब अध्यक्ष या लोक उपाध्यक्ष को लोकसभा में उनके पद से हटाने के लिए विचार चल रहा होगा तो उस समय जो अध्यक्ष होगा दोस्तों ये सदन की अध्यक्षता नहीं करता है, ध्यान रखिएगा। ठीक, जब इसको हटाने के लिए विचार चल रहा है तो उस समय ये अध्यक्षता नहीं करता है। हालाँकि इसको सदन की कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार होता है, उसमें कोई इश्यू नहीं है। वो लोकसभा में बोलने का अधिकारी होता है, वो बोल भी सकता है, उसको मतदान करने का भी अधिकार होता है, वो वोटिंग भी कर सकता है। हालाँकि ध्यान रखिएगा जो इसका स्पेशल राइट होता है जब ये अध्यक्ष होता है वो होता है निर्णायक मत। तो जब इसके विरुद्ध ही इसको हटाने के लिए विचार किया जा रहा होगा तो उस समय इसको निर्णायक मत देने का अधिकार नहीं होता है, कास्टिंग वोट देने का अधिकार इसको उस समय नहीं होता है। अगर मैं इसकी शपथ की बात करूं दोस्तों तो ध्यान रखिएगा लोकसभा का स्पीकर कोई अलग से शपथ नहीं लेता है, ये लोकसभा के सदस्य के रूप में ही शपथ लेता है। कई बार पूछा जाता है कि लोकसभा के स्पीकर को कौन शपथ दिलाता है, तो लोकसभा के स्पीकर को कोई शपथ नहीं दिलाता है, वो शपथ ले चुका होता है जब वो लोकसभा के सदस्य के रूप में शपथ लेता है। अलग से इसके बाद उसको लोकसभा स्पीकर की कोई शपथ नहीं लेनी होती है।
अगर हम अध्यक्ष के दोस्तों अधिकार और कार्य के बारे में अब बात करें तो सबसे पहले तो जो इसका प्रमुख कार्य होता है वो होता है ये कि ये लोकसभा के बैठकों की अध्यक्षता करता है, ठीक, क्योंकि स्पीकर होता है हाउस का तो अध्यक्षता वहाँ पर करेगा और जो सदन की कार्यवाही होती है उसका संचालन करता है, उसको रेगुलेट भी ये करता है। इसके अलावा सदन में शांति व्यवस्था को बनाए रखना दोस्तों इसके लिए उत्तरदायी होता है, ये इसी का कार्य होता है कि जो हमारा सदन है उसमें शांति व्यवस्था बनी रहे। और अगर कोई सदस्य इसकी आज्ञा नहीं मान रहा है, इसकी बात नहीं मान रहा है और बार बार कार्यवाही में बाधा डालने की कोशिश कर रहा है तो इसको ये अधिकार भी होता है कि उस सदस्य की सदस्यता को ही निलंबित कर दे, उसकी जो मेंबरशिप है उसको सस्पेंड करने का अधिकार भी इसको दिया गया है। इसके अलावा आप जानते हैं कि दल बदल के आधार पर किसी को अयोग्य ठहराने का अधिकार भी हमारे अध्यक्ष के पास ही होता है, लोकसभा में लोकसभा अध्यक्ष के पास, अगर राज्यसभा की बात करेंगे तो वहां पर स्पीकर के पास। इसके अलावा दोस्तों जो सदन की कार्यवाही होती है उसको स्थगित करने का अधिकार भी इसके पास होता है। स्थगित मतलब कई बार आपने देखा होगा कि सारे के सारे लोग नीचे लॉन में आ जाते हैं, वहां पर हल्ला करने लगते हैं, अव्यवस्था जब फैल जाती है सदन में तो ये सदन की कार्यवाही को स्थगित कर देता है, हाउस को एडजर्न कर सकता है, ठीक है। तो जो सदन की कार्यवाही होती है उसको स्थगित करने के भी अधिकार इसके पास होता है। साथ ही दोस्तों इसी के पास ये अधिकार होता है कि भाई सदस्य की सदन में किस सदस्य को बोलने का अवसर दिया जाना चाहिए और उसको कितनी देर तक बोलना है, ये सदन के अध्यक्ष के द्वारा ही निर्धारित किया जाता है। इसके अलावा किसी को अपनी मातृभाषा में बोलने की अनुमति भी ये दे सकता है। ध्यान रखिएगा Parliament की दरअसल दो ही ऑथराइज लैंग्वेज है, एक है इंग्लिश, एक है हिंदी। लेकिन लोकसभा अध्यक्ष के पास ये पावर है कि अगर वो चाहे और किसी व्यक्ति को अगर इंग्लिश और हिंदी में कोई दुविधा होती हो तो वो अपनी मातृभाषा में बोल सकता है, वहां पर ट्रांसलेटर उपलब्ध होते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो संयुक्त अधिवेशन होता है इसकी अध्यक्षता लोकसभा का अध्यक्ष ही करता है। ध्यान रखिएगा संयुक्त अधिवेशन का जो प्रावधान है वो आर्टिकल 108 के तहत होता है, आर्टिकल 108 के तहत होता है। जब कोई साधारण विधेयक होता है और उसमें राज्यसभा और लोकसभा के बीच में कोई अनबन हो जाती है या फिर गतिरोध उत्पन्न हो जाता है तो उस स्थिति में क्या किया जाता है कि लोकसभा और राज्यसभा का संयुक्त अधिवेशन बुलाया जाता है, एक साथ इनको बिठाया जाता है। तो उस समय जो अध्यक्षता होती है वो ध्यान रखिएगा, उस समय लोकसभा का अध्यक्ष ही संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता करता है, राज्यसभा का सभापति इसकी अध्यक्षता नहीं करता है। इसके अलावा दोस्तों कोई बिल हमारा मनी बिल है या नहीं, ये केवल और केवल लोकसभा का अध्यक्ष ही डिसाइड कर सकता है। ध्यान रखिएगा ये इसकी अपनी पावर है कि ये किसी विधेयक को धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय केवल और केवल लोकसभा का अध्यक्ष करता है और ये तो इसका ऐसा निर्णय है जिसको कहीं भी चैलेंज नहीं किया जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों इसको कास्टिंग वोट देने का अधिकार होता है, निर्णायक मत देने का अधिकार होता है। मान लीजिए कि किसी बिल के ऊपर वोटिंग हो रही है और बिल के ऊपर जो वोटिंग हो गई वो फिफ्टी फिफ्टी हो गई, दोनों पक्ष में पचास पचास प्रतिशत मत यहाँ पर पड़ चुके हैं। तो अगर आपको बिल को पास करवाना है तो कहीं तो आपको प्लस वन चाहिए, अगर आपको बिल को गिराना है तो भी एक साइड प्लस वन चाहिए, बिल को पास करवाना है तो भी पास करने वाली साइड प्लस वन चाहिए। तो वहां पर इसके पास ये अधिकार होता है कि ये अपना कास्टिंग वोट दे सकता है, अपना निर्णायक मत दे सकता है। सामान्य परिस्थितियों में ये मतदान नहीं करता है, इस बात को ध्यान रखिएगा।
इसके अलावा दोस्तों जो हमारी पार्लियामेंट्री कमिटीज होती हैं, संसदीय समितियाँ होती हैं, ठीक, इनके जो अध्यक्ष होते हैं उनकी उनकी नियुक्ति भी लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा ही की जाती है। ध्यान रखिएगा जो संसदीय कामकाज होते हैं उसमें बहुत सारी समितियों का गठन किया जाता है, तो उन समितियों के जो सभापति होंगे या उनके जो अध्यक्ष होंगे उनकी जो नियुक्ति है वो भी लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा ही की जाती है। अब हम बात करते हैं दोस्तों लोकसभा की शक्तियों और कार्य के बारे में। ध्यान रखिएगा जो लोकसभा स्पीकर है उसकी और भी बहुत सारी शक्तियां होती हैं, आप चाहें तो एक बार बुक से रेफर कर भी सकते हैं, मैंने कुछ शक्तियों का वहां पर जिक्र किया था। अब हम बात करते हैं लोकसभा की शक्तियों के बारे में। तो ध्यान रखिएगा लोकसभा को बहुत सारी शक्तियां प्राप्त है, हमने कल भी बात की थी संसद की शक्तियों के बारे में, तो वो सभी शक्तियां जो संसद की है वो लोकसभा को भी प्राप्त होंगी क्योंकि लोकसभा भी संसद का एक अंग है। तो सबसे पहली शक्ति जो लोकसभा के पास है दोस्तों वो है विधायी शक्ति। विधायी शक्ति मतलब कानून बनाने की शक्ति। तो आप जानते हैं कि कोई भी विधेयक, विधेयक का मतलब बिल, कोई भी विधेयक बिना लोकसभा की स्वीकृति के विधि नहीं बन सकता, एक्ट नहीं बन सकता। एक्ट ये कब बनता है, मैं पहले ही बता चुका हूँ, लोकसभा से भी पास होना चाहिए, राज्यसभा से भी पास होना चाहिए, प्रेसिडेंट के फिर सिग्नेचर होने चाहिए। तो अगर लोकसभा से पास नहीं होगा तो तब तक तो कोई भी बिल एक्ट नहीं बन सकता है। इसके अलावा दोस्तों संयुक्त अधिवेशन में आप देखेंगे लोकसभा स्ट्रांग पोजीशन में आपको दिखेगा। लोकसभा स्ट्रांग स्ट्रांग पोजीशन में कैसे दिखेगा कि मान लीजिए कि कोई साधारण विधेयक और उस पर संयुक्त बैठक बुलाई गई है, तो लोकसभा में आप जानते हैं कि 545 मेंबर्स होते हैं और राज्यसभा में 250 मेंबर्स ही हो सकते हैं। तो लोकसभा की जो सदस्य संख्या है वो इतनी ज़्यादा है कि वो यहाँ पर आउटप्ले कर देती है राज्यसभा को। तो जब संयुक्त अधिवेशन की स्थिति, संयुक्त अधिवेशन दरअसल बुलाया इसलिए जाता है कि उस बिल को आसानी से पास करवाया जा सके, क्योंकि साधारण बहुमत से वो पास होता है। तो यहाँ पर लोकसभा के पास इतनी बड़ी सदस्य संख्या है कि ये बिल्कुल आउटप्ले यहाँ पर राज्यसभा को कर देती है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इन प्रैक्टिकल ग्राउंड देखेंगे तो जितने भी महत्वपूर्ण बिल होते हैं वो सब लोकसभा में ही प्रस्तावित किए जाते हैं, क्योंकि लोगों का सदन लोकसभा ही है। हम लोगों ने जिस सदन को डायरेक्टली चुना है, जिन लोगों को डायरेक्ट चुना है वो तो लोकसभा में ही बैठते हैं। राज्यसभा का इलेक्शन आप लोग जानते हैं इनडायरेक्ट होते हैं, तो जो जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि होते हैं वो लोकसभा में है, जनता के प्रति उनका उत्तरदायित्व है। तो इसलिए जितने भी महत्वपूर्ण विधेयक होते हैं वो सारे के सारे लोकसभा में ही प्रेजेंट किए जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों लोकसभा को वित्तीय शक्तियां भी प्राप्त होती हैं। वित्तीय शक्तियां में जैसे कि पहले बताया कि कोई विधेयक धन विधेयक है, है या नहीं, ये, ये बताने का अधिकार केवल और केवल होता है लोकसभा के अध्यक्ष को। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि जो धन विधेयक है इसको केवल और केवल प्रस्तावित किया जा सकता है लोकसभा में। जब हम पढ़ेंगे आर्टिकल 109, 110 को तो इसके बारे में डिस्कस और करेंगे, लेकिन फिलहाल फिलहाल इतना ध्यान रखेगा कि धन विधेयक को राज्यसभा में तो प्रस्तावित किया ही नहीं जा सकता है, केवल और केवल लोकसभा में प्रस्तावित किया जा सकता है। लोकसभा का अध्यक्ष ही बताएगा कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, और इवन कि धन विधेयक पे पूरी पावर लोकसभा को ही होती है। अगर लोकसभा ने धन विधेयक को पारित कर दिया तो ये पारित मान लिया जाता है, राज्यसभा के पास कोई पावर यहाँ पर नहीं होती है। इसका मतलब ये मत समझिएगा कि राज्यसभा को बिल्कुल यहाँ पर गेम से बाहर कर रखा है। एक चीज राज्यसभा के पास होती है और वो सिर्फ ये होती है कि राज्यसभा धन विधेयक को 14 दिन तक अपने पास रख सकती है, 14 दिन तक विचार कर सकती है धन विधेयक पर। इससे ज्यादा राज्यसभा कुछ नहीं कर सकती। अगर राज्यसभा ने 14 दिन में धन विधेयक को पास नहीं किया तो धन विधेयक खुद ही पास हुआ मान लिया जाता है। तो राज्यसभा के पास दो ही ऑप्शन होते हैं, या तो धन विधेयक को लोकसभा को लौटा दे या फिर धन विधेयक पर कुछ संशोधन सुझा दे। अब राज्यसभा जो संशोधन सुझाती है वो लोकसभा मानती नहीं है, राज्यसभा ने लोकसभा को वापस लौटाया, उसके बाद ये पास हो जाता है। तो ध्यान रखिएगा जो धन विधेयक है इस पे जो पूर्ण अधिकार होता है वो लोकसभा को ही प्राप्त होता है। इसके अलावा आप देखेंगे कि जो वार्षिक बजट होता है, इसके अलावा डिमांड फॉर ग्रांट होता है और जो हमारे अनुदान मांगे होती हैं ये भी लोकसभा के समक्ष ही प्रस्तुत की जाती हैं। इनके ऊपर भी हम डिस्कस करेंगे जब आर्टिकल 112 और 113 को पढ़ेंगे तो वहां पर हम वार्षिक बजट के बारे में भी बात करेंगे और अनुदान मांगों के बारे में भी बात करेंगे। लेकिन ध्यान रखिएगा वार्षिक बजट और जो अनुदान मांगे होती हैं, डिमांड फॉर ग्रांट होती हैं, ये भी लोकसभा के समक्ष ही प्रस्तुत की जाती हैं। इसके अलावा दोस्तों जो हमारी एग्जीक्यूटिव है उस पर भी नियंत्रण रखने का काम लोकसभा करती है। ठीक, आप लोग जानते हैं कि हमने पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को अपनाया है, जो कि मैं रोज ही बताता हूं। और पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में क्या होता है कि जो हमारी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होती है वो रिस्पॉन्सिबल होती है टुवर्ड्स लोकसभा। तो ये लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है। इसका क्या मतलब हुआ? इसका ये मतलब हुआ कि जो हमारी मंत्री परिषद है वो केवल और केवल तब तक बनी रह सकती है जब तक कि उनमें लोकसभा का विश्वास है। अगर लोकसभा को उनमें विश्वास नहीं है तो अविश्वास प्रस्ताव के द्वारा, अगर अविश्वास प्रस्ताव पास हो जाता है तो जो हमारी मंत्री परिषद है इसको त्यागपत्र देना पड़ता है और सरकार गिर जाती है। इसके अलावा दोस्तों अगर लोकसभा चाहे तो जो बजट और धन्यवाद प्रस्ताव होता है इसको अस्वीकार करके भी सरकार को गिरा सकती है। अगर बजट को लोकसभा स्वीकार नहीं करती और राष्ट्रपति के लिए जो आपका धन्यवाद प्रस्ताव लाया जाता है राष्ट्रपति के अभिभाषण के बाद, उसको भी अगर लोकसभा के द्वारा स्वीकार नहीं किया जाता है तो इस स्थिति में सरकार को त्यागपत्र देना होता है। इसके अलावा आप लोग जानते हैं कि लोकसभा में एक प्रश्नकाल होता है जहां पर कि सरकार के कार्यों के संबंध में सरकार के मंत्रियों से या सरकार से वहां पर प्रश्न पूछे प्रश्न पूछे जाते हैं और आपका नियंत्रण स्थापित किया जाता है एक प्रकार से कार्यपालिका के ऊपर। इसके अलावा दोस्तों काम रोको प्रस्ताव लाया जाता है सरकार के विरुद्ध, निंदा प्रस्ताव लाया जा सकता है जिसके द्वारा कार्यपालिका पर नियंत्रण स्थापित किया जा सके। इसके अलावा जो सरकारी विधेयक होते हैं इनमें चाहे तो लोकसभा संशोधन करवा दे तो उसके द्वारा भी सरकार के ऊपर प्रेशर पड़ता है, कार्यपालिका के ऊपर दबाव पड़ता है, वहां पर नियंत्रण स्थापित होता है। इसके अलावा भी अगर आप देखेंगे तो संघ से संघ लोक सेवा आयोग की रिपोर्ट हो गई, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट हो गई, वित्त आयोग की रिपोर्ट हो, भाषा आयोग की रिपोर्ट हो, चाहे हमारा राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग हो, राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग हो, इन सब की जो रिपोर्ट होती है इनकी रिपोर्ट के ऊपर भी लोकसभा में चर्चा की जाती है। और ये सब के सब कहीं ना कहीं हमारे कार्यपालिका के ही अंग होते हैं। ठीक, एक हमारी परमानेंट कार्यपालिका भी होती है, उसी के अंग ये सब होते हैं। तो कहीं ना कहीं जो लोकसभा होती है वो इनके द्वारा जो रिपोर्ट दी जाती है उसके ऊपर भी चर्चा करती है। तो इससे जो हमारी कार्यपालिका होती है उसके ऊपर नियंत्रण स्थापित होती है। कार्यपालिका ऐसा कोई काम नहीं कर सकती जो कि हमारे संविधान से इतर हो या फिर जो हमारे जनहित में ना हो।
इसके अलावा अगर हम बात करें लोकसभा की पावर के बारे में दोस्तों, लोकसभा की शक्ति के बारे में, तो संविधान संशोधन की शक्ति भी लोकसभा के पास होती है। आप लोग जानते हैं आर्टिकल तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान संशोधन किया जाता है और संविधान संशोधन में आपको पता है कि इसको राज्यसभा और लोकसभा दोनों से अलग-अलग पास होना जरूरी होता है, इसमें संयुक्त बैठक नहीं होती है। और लोकसभा में भी इसको पास कैसे होना, लोकसभा की जो प्रेजेंट एंड वोटिंग है उनकी टू थर्ड मेजोरिटी से इसको पास होना आवश्यक होता है। तो संविधान संशोधन के संबंध में भी लोकसभा को पूर्ण शक्ति यहाँ पर प्राप्त है। अगर लोकसभा से यह पास नहीं होगा तो संविधान संशोधन पास नहीं हो सकता, संविधान में संशोधन नहीं किया जा सकता। इसके अलावा दोस्तों निर्वाचक मंडल के रूप में भी कार्य करती है लोकसभा। आप लोग जानते हैं कि जो हमारे देश के प्रेसिडेंट होते हैं या फिर जो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं, इनका जो इलेक्शन होता है और उसमें जो इलेक्टोरेट कॉलेज होता है, जो निर्वाचक मंडल होता है, वोट देने वाले लोग होते हैं, उसमें लोकसभा के भी मेंबर्स होते हैं, चाहे वो प्रेसिडेंट के इलेक्शन हो इसमें भी लोकसभा के इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं, चाहे वो वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन हो इसमें भी लोकसभा के मेंबर भाग लेते हैं। तो दोनों के ही इलेक्शन में जो इलेक्टोरेट कॉलेज होता है उसमें लोकसभा के सदस्य भी शामिल होते हैं। इसके अलावा दोस्तों महाभियोग से रिलेटेड रिलेटेड भी यहाँ पर पावर है लोकसभा के पास। आप लोग जानते हैं कि आ, संसद का कोई भी सदन, चाहे लोकसभा हो या राज्यसभा, वो राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग प्रस्ताव ला सकती है। ठीक, तो लोकसभा के पास एक अधिकार तो यह है कि यहाँ पर राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग प्रस्ताव ला सकती है। दूसरा ये कि सपोज मान लीजिए कि अगर राष्ट्र राज्यसभा ने महाभियोग प्रस्ताव लाया तो उस कंडीशन में लोकसभा के पास पावर होती है उस महाभियोग प्रस्ताव की जांच करने की। ठीक है, आप लोग जानते हैं कि महाभियोग प्रस्ताव में एक सदन के द्वारा प्रस्ताव लाया जाता है जबकि दूसरा सदन उसकी जांच करता है। तो लोकसभा चाहे तो प्रस्ताव ला सकता है, अगर प्रस्ताव राज्यसभा भी ले आए तो लोकसभा को वहां पर जांच करने का अधिकार होता है। इसके अलावा दोस्तों भारत के वाइस प्रेसिडेंट को अगर पद से हटाना हो तो आप लोग जानते हैं कि यह अधिकार कि इसका इनिशिएटिव लेने का अधिकार तो केवल राज्यसभा को है, लेकिन जब राज्यसभा उसको पास कर देती है तो उसके बाद उसमें लोकसभा की सहमति भी आवश्यक होती है, लोकसभा का अनुमोदन भी आवश्यक होता है। तो वाइस प्रेसिडेंट को पद से हटाने में भी लोकसभा रोल प्ले करती है। इसके अलावा दोस्तों सुप्रीम कोर्ट या फिर हाई कोर्ट के जजेस को अगर पद से हटाना हो तो उसमें भी लोकसभा और राज्यसभा दोनों की भूमिका होती है, तो वहां पर भी लोकसभा एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, जबकि सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट के जो जजेस होते हैं इनको मिसबिहेवियर और इनकैपेसिटी के आधार पर जब हटाया जाता है तो उसमें भी लोकसभा का महत्वपूर्ण योगदान होता है। तो ये तो था दोस्तों हमारा लोकसभा के संबंध में प्रावधान। अगले लेक्चर में जब मिलेंगे तो अगले लेक्चर में अब हम बात करेंगे राज्यसभा के बारे में, वहाँ पर हम राज्यसभा को समझने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद दोस्तों।